पगवान विष्णु अने मालक्स्मिनों तथा पगवान विष्णु अने प्रह्मान सम्वाद। पहुंचीने नगर ना द्वार पाणने उपदेश अपव। महल ना द्वार पर रोकवामा आवया पछी तेमनों विलास पवन मा पहुंचु तथा दरेक स्थितिमा निर्वीकार रहु। व्यास जी कहेचे भगवान विष्णु वट पत्रप और सुतेला था तेमनों मन अस्चर्यना उच्छता समुद्रमा डूबी रहु। तेमनी आवी दसा जोईने भगवाती कहेवा लागया। विष्णु तमें विश्मित विमुग्द कैम ठही रहा छो। भगवाती मा सक्ती ना प्रभावती तमें मने ओखी सकता न थी। आप एला पन सुष्टियने प्रलाई नूँ चक्रत चालतू रहु। तमें अनेक वार अवत्री चुक्या छो। ते पराशक्ती निर्गून छे। तमें सगून पर भ्रह्म छो। तेज रिते उपन सगून आ सक्ती छू। मारा सब्मन्द मा यहू जानी लिवू जोये के जे सात्विक सक्ती छे ते उँँ छू। अवें तमारा नाभी कमणि मा थि £1240 ॉत्पति थसे । रजूगून थि उत्पति थाई। ते हो संपूर्ण जगत नि रचना करसे। ब्रह्मा जी। असे तप करिया पछी सर्वत क्रोष्ट सक्ती प्राप्त थसे। त्यारे ते ओक त्रिलोकिनू निर्मान करी सकषे। ब्रह्मा रजोगून ने धारन करनार छे। तेठी तेमनी रिचली सुष्टी पन्रजोगून वाड़ी थसे विलक्षन बुद्धि बाळा ब्रह्माँ पंच महावपूतो नुु निर्मान करींगे तेमनी अंदर इंद्रियोंने इंद्रियोंना संचालक, देवतावने तथा मननने यथा योग्य स्तापित करींगे पोत आववाथी तमारी प्रकुटी माथी रुद्र नियुत्पती थसे, तेमने तामसी सक्ती प्राप्तक थसे, पछी ते रुद्र कल्पना अंतमा आश्रुष्टी नो सहार करसे, आग कार्यानों अमल करवा माटे, हूँ तमारी पासे आवी हूँ अमेशा थी तमारी पासेज रुँचु, तमारू रदै मारू निवास्तान चे, हूँ एईज रहीशु, पगवान विश्णु बोलिया, देवी थोड़ा समय पहला में 18 स्लोक सामबली अतो, तेनो भावार्त स्पष्ट अतो, ते परम रहस्यमें वानी जेना मुखेत निकली अती, ते वो वरानने तमे ते मने जनावो, हे सुंद्री हूँ अत्यंत अस्चरी मा पड़ी गयो छुँ, जे प्रमाने निर्धन मनुष्यने धननू रहस्य स्मरन थाई ते प्रमाने, मने आ वात वारंबार याद आवे छे, व्यास जी कहें छे भगवान निवात साम्डिन लक्ष्मी जिनू मुखारविंद खिली उट्यू, ते असी ने खुबज प्रेम पुरो कैवाला कि, मा लक्ष्मी बोल्या विश्णू, हुँ कवचू तेत साम्ड़ो, हुँ सगून स्वरुपा चतुर भूजवाडी भगवती छू, आ मारो परीचे छे, सु तमे निर्गुणा आध्य सक्तिन नखी जानता, तेमनों सगुन रूप पन चुपायलू रहे छे, ए महाभाग तमे ए समझीलो के तेज निर्गुणा भगवती ए आ अड़दो स्लोक कहयो छे, तेने परम पवित्र देवी भागवत समजू जोई, आ कल्यान कारी पुरा पा मानूछू, कारण के तेमने आ गुप्त रहस्य ने प्रगट करी दिदू, मा विद्याना मुक्ती व्यक्त थैली आवानी बदाश सास्त्रों नों सार छे, तेना थी तमे जजानवानी विजी कोई वस्तू तिलोक मा छेजनी, खरे-खर ते भगवती तमारा उपर खुप प्रेम राखे छे, तेमने आ गुरूदर तत्वनी प्रगट करियो छे, व्यास जी कहे छे, भगवती लक्ष्मी नी आ प्रमानी वाद सामिने भगवान विश्नुए तेने मां मंत्र मानी ने तेमना रदेमा सधाने माटे स्तापित करी दिदू, थोड़ों समय व्यतित थैय पचि तेमने नाभी कमल माथी प्रगट थैयला, ब्रमाजी देत्यों नी भाईबित थैने श्री विश्नुए शरणमा आविया, स्री अरिये घोर युद करी ने मदु कैटाउ नामना देत्य ने मारियो, पचि तेमने जब्त करता जोईने ब्रमाजी अत्यंत आनन्द थैयो तेमने भगवान विश्नुने बुच्चिव, जग्दीश्वर आप बदाय देवतावना आराध्य चो, एक कमल लोचन पचि आप कोनो जब करी रिया चो, आप थी वधारे अधर्णी ये देवता कौन चे, जेनो स्मरन करीने आप रदै आननन्द मा लिन थै रही बियु चे भगवान विश्नु बोलिया ये माँ भाग कारियक कारण वगेरे लक्षनों थी संपन जे सक्ति तमारामा आने मारामा रहली छे, तेने कल्यान स्वरूपा भगवती आध्य सक्ति जानू, जेना अधरे अगाज जर्मा पूरु जगत्स तीर छे, जे कायम रहनारी आने साका रूपे पतानी लिला प्रगट करे छे, एने जैनाती आव चराचर विश्व उत्पन थयू छे, सदा प्रस्ण रहनारी तेज भगवती महा सक्ति मनुष्यों ना उद्दार करवा माटे अवीरे तेटले के प्रगट थया छे, वर्दान आपू ए तेमनों स्वाव छे, प्रगट ना उद्दार करवा माटे तेमनों प्रागटे थाई छे, सासको पन पर सासन करवा वाला ते भगवती नी प्रेना थी जिवो आ जगत रूपी जाल मा फसायला रहे छे, सुद्ध्य स्वरुप ब्राह्मान तेज भगवती नी जित सक्ति थी हूं, अने तमे अने स संपुर न पाणियों उत्पन थाया छे, तेमा कोई संगा करवी जोये नहीं, ते देवी एज अड़दा स्लोक नू कहिँ छे, एज द्वापर्मा परारम मा विश्टुत व्याख्या थाया, देवी भागवत नामनी प्रसिद्य थासे, व्यास जी कहे छे के, ब्रह्मा जी भगवान विश्णुन नाभी कमर पर विराजमान था, तेमने ते अड़दा स्लोक ने याद करी लितो, तेयार पची तेमना अपार बुद्धी साड़ी पुत्र नारजी ने तेनू सिक्षन आपियो, नारजी ते मने सम्ढ़ावियो, पची में बार स्लोकों मा तेनू अबिकाने उत्तम कठावनू परपूर छे, तेना दरेक प्रक्रण मा तत्वग्नान नो रज परेलो छे, बदाय पुराणों मा ते स्रेष्ट मानवामा आवे छे, पवित्र ता मा धर्म सास्त्र नी बराबरी करे छे, तेमा वेद ना सिद्धान तो बरेला छे, वत्रा सूर ना वदनी कठा तथा केटलिक अन्य कठावनू तेमा वरणन छे, संसार सागर माथी मुक्ती अपावनार आप पुराण ब्रह्म विध्यानो खजानों छे, हे माँ भाग्तमे योग्याने प्रतिस्टित पूरुष्च्छो, तमारामा अपार बुद्धी छे, तेथी आप प वरवाव थी ज्ञानरुपी शुर्यानों उदै थाई चे, प्रसण निया ने कल्यानकारी पुराण स्पता वक्तावने शुखी करे चे, शांती हापे चे अने तीर्ग जीवी ने तीर्ग जीवी नी साथे साथे पुत्र पोट्रज्र दीगथी संपन करे चे, आ धर्मात्म सुख तो मारा सिस्य चे आस मंगाल मैं पवित्र पुराण नू तमारी साथ साथे ते पन अध्यन कर से सुथ जी कहे चे आ प्रमाने कहे ने व्यास चे तेमना पुत्र सुख देव जी ने तथा मने देवी भागवत नो उद्देश आपियो तेमने आ पुराण नी जे विश्ट्रुत व्याख्या करी ते बधाज विशाय ने में याद करी लिधा व्यास जी ना पावन आस्रम मा रहिने में देवी भागवत नो अध्यन करियो तो पन विजास लोकों जेवी सुख देव जी ना रदेमा सांती न थाई तेमना मनने व्याकोर्ता दूर न थाई सकी तेमने यू लागतू अधू के ते ओ काईक भुली गया छे तेमने भोजन मा के उपवास मा विशेश रुची ना थी आरी ते सुखदेव जी ये चिंदित जोय ने व्यास चीये तेमने कैयो पुत्र तू अमेशा आटला बदो चिन्ता मा क्याम रहे छे पुत्र तारा मनमा आटले बदी व्याकोर्ता क्याम छे जे प्रमाने निर्दन मनुष्य रून थी दबाईने मेशा ते नीज चिन्तामा व्याकोर रहे छे तारी पन तेवीज स्तिती थाई गई छे पुत्र मुतारों पिता अजु बैठा छुँ पछी तारा पर कै चिन्ता आवी पड़ी पुत्र जो मारा कैवाथी तारा मन्नी सांती न मलेत तु मिठलापूरी न राजा जनक महाराज पासे जा जनक राजा जानीता दर्मात्मा जीवन मुक्त अने सत्यवादी छे महाभाग तेवो तारू अज्यान दूर करी सक्षे पुत्र तु ते राजा पासे जाईने तारू संकानू असमाधान मेलविले साथे साथे ते वर्णास्त्रम संबधी दर्मोना रहस्यने पन तेमनी पासती जानीले ते राजसी जनक महाराज जीवन मुक्त ब्रह्मग्यानी परम पवित्र सत्यवादी अमेशा सांत रहवावादा योगना अभ्यासी अने योगमा निरंतर प्रिती राखो वाडा छे सुध जी कहे चे स्व्यास्ची सर्वत्तम पुरूस छे तेमनों आ प्रमाण नुक कहवू सामणी परम तेजस्वी सुखदेवजी तेमने कहवा लाग्या हे तर्मातमा आ वाद तो महारा मानमा प्रमाणे तद्दन दंब जेवी लागे चे कारण के राजा जनक प्रसंता पुर्वक राज्यकारबार संभाव चे अने साथे साथे जीवन मुक्त चे पिताश्री जे राज्य करेचे ते विदेई कैरी ते थाई जाए महारा मनमा मोटी संका उत्पन थाई चे तेथी अमें उँ ते जनक महराजी ने मरवा इच्छुछू। कारण के जर्ण मा रहवा छता कमल पत्तर नी जेम तेना थी निरले अच्छुट कही रिते रहे छे। पिताश्री भोग भोगवी ने अभोगता रहे ने करता थाईने अकरता रहे एक कईरिदे संब्वव छे। इंद्रियोनों वेवार कई रिदे अलग थई सके, मा पुत्र अस्त्रियने वेश्या तेमा भेद अने अभेद केम न थई सके, अने जो भेद करवामा आवियोतो पची मुक्तनी व्याक्यासू, कडू, तिकू, खारू, तुरू अने मिठू, आ बदायनों स्वाद जीव जान अने मनुस्य उत्तमों तम पदार्तो भोगवी रहो छे, ठंडी गर्मी, सूक दुखने पन मानस सारी रिते समझे छे, तो पची ते जीवन मुक्त कई रिते क्यवाई, मारी संकानों विशाई आज छे, सत्रू अने मित्र नू ज्ञान थता द्वेस अने प्रेम थवोते नियम छे, राजा जनक व्यावार मा रहाँ छता, नियम ने कई रिते तोड़ी सके, चोर और मा बन्ने मा तेमनी बुद्धी एक सरखी कई रिते रही सके, और जो बुद्धी मा विशमता छे तो पची मुक्त कई रिते गणाई, पितासरी में अजी सुदी कोई राजा ने जीवन्मुकत नथी जोयोग तोबक्षी जनक राजा ग्रुवस्त रईने जीवन्मुकत कही रिते छे थे आज मूटिpose संका मारा मनमा ठहही रहिछे साथे साथे तेमनी वाद साम्ड़ेने तामने मलनवानी मारा मनमा थ्युरे इक्छा जागी छे तेथी मारी संका नू संका दूर करवा ना भाने हूं मिथिला पूरी जाओ छुँ। तो थैू छे मारा ये जोवु छे के जनक महाराज कोईने दंड आप्याविना कहीरीते राज्यकारभारक संभाळे छे कारण के जो सासन 67 उठावील लेवमा आवे तो प्रजामा धार्मिकता आवती संभाव न थी धर्मने रक्सा करवा माराटे दंड अनिवादे छे आ मनु मारा जने महर्श्यों नी कायमिक जायरात छे ए पितास्त्री तो पची आ नियम कैरी दे लागू करी सक्यों आज मारा मनमा संदे छे आ प्रसंग तो यह लागे छे के जाने कोई एम कहे के मारी माँ वांधिया मारी माँ वंधिया छे ए माँ भाग आप एक महान तपस्वे छो मिथिला जती वक्ते हुँ मारा रदे मा भाव आपनी सामे स्पष्ट रिदे स्व्यक्त करी दाऊ छो सुध जी कहें छे सुखदेव जी ना मनमा जेवानों निश्चय थाई चुक्कियो तो पोता ना आवा परम ध्यानी अने द्रट वैरागी पुत्रने जोईने व्यास्चिये तेमने रद्दै साथे लगाडिया अने कैवा लाग्या व्यास्च जी बोलिया बेटा सुखदेव तारू कल्यान थाओ तुद दिर गयायो था पुत्र तू अत्यंद बुद्धिमान छे तुमारी समक्ष साची प्रतिगिया करेने अनन्दपुर वक्तु जैश सके छे त्यां थी मारा उक्तम आस्तर में पाचो आओ जे कोई अन्य जग्याए जैश ने तारा मुक्कमाने जयने हुँ मारो जिवन सुखे थी व्यतित करू छो पुत्र तूज हो मारे आखोर नी सामे न रहयो तो हुँ दुखी थाई जैश कारण के तूज मारो प्राण छे पुत अध्यन करता सुख पूर्वक मारी साथे रहे जे सुथ जी कहें चे व्यास जी नी वाज साम्बळीने सुख देव जी तेमना चरणुम मां मस्तक नुमाल प्रदिक्षिना करे अने तेज क्षणे एटली जड़ पे निकड़ी गया जाने दनुष्य नी दनुष्य थी बान चुट्यों है तेमने रस्तामा अनेक सम्रुद्ध देश वन रुक्सो दान्य थी लैराता खेतरों अनेक तपस्वियों मंत्र दिक्षाथी सोपता यज्मानों योगा भ्यास मा डुबेला योगियों वान प्रस्तों सीवजीना सुरियना सक्तिना अने विष्णूना उपास को जोवा मलिया अने प्रकारना धर्म जोवा मा आविया आ बदू जोता जोता महा बुद्धि साड़ी सुक्देव जी क्रमस सुमेरु पर्वत ने हिमालय ने ओलंगे न मिथेला न पहुंचिया धन्य दान्य थी परी पूर्ण ते नगरीमा प्रवेस करी जोयूत बदी प् दर्वाजा पर द्वार पाला तो तेने सुक्देव जी ने रुक्या आने कहिऊं आप अहीं पतारनार कौन छो आपना आवानु प्रेजन सुछे आम द्वार पाले पुछियू परमतु सुक्देव जी कोई उत्तर आप्यो नहीं परमतु नगर ना प्रवेस द्वार ती न इकड़ी ने रुक्ष्ना ठुठानी जेम अचर हल्या चाल्या विना स्थीर उभा रही गया तेमनों मन आश्चरियमा गरकाव थए गया मधा पर आश्य रेलायो तेव स्थीर उभा रहीया परमतु एक स्थब्द पन तेमना मुखे थी निकड़ियो नहीं द्वार पाले कह यह ब्राह्मान बोलो तो खरा आप मुंगा तो नथी ने आप सामाटें पदार्या च्यों एव समझू छू के विनाकारण कोई आउतु नथी यह ब्राह्मान देवता महाराज जनक जी नी आज्या मळी जयता आप आ नगरमा जैस सको छो परमतु जैनू कोड सिल जनाता कोई पन प्रकार्या नगरमा जवानू अधिकार नथी आप खरेकर मान देजस्वियाने वेदन अच्छा ग्याता जनाव छो तमार कोड न आववानू कारण मने जनाव या पछी आपनी इच्छा प्रमने नगरमा पतर पतारवानी कृपा करो सुखदीव जी कहिए द्वार कोई आमा आवियो तेमा राजापन दो निर्दोस चे कारण के विद्वान पूरोस नू करतवे चेके तेने चोर अने सत्रुने सारी रिते समझी ने व्यवार करवो द्वार पाले पुच्छिव ए भुदेव सुख अने दुख सूच छे कल्यान इच्छता मनुस्य सुख कर आव बदा प्रस्णनों निर्णै करेने मने जवु जणावानी गृपा करो सुख देव जे कईू संब्रन जगत्मा द्वेद बावनों विष्तार चे कारण के रोगी वहरागी बेप्रकार ना मनुस्यू बदे होय चे तेमनी मान्यता पौन बेप्रकार नी होय चे वेराग त्रैन भेद प्रकार छे ज्यात अने मध्यम। र्ची ब्यप्रकार नावत चतूर चतूर तापन ब्यप्रकार ने चे शास्त्रज अने मतीज। मतीजिना पन बे प्रकार जन जानीता चे, युक्त न अयुक्त, जवार पाड़े कईउं ए द्विज सेष्ट आप महापुरुष्च, हुँ ज्यान मा सुन्य चुँ, आपे जेक वातों कई ते हुँ समझी न सक्यो, के ती है भुदेव आप बधीज वातों स्पस्प पुरु स्पस्प ता पुरुग विस्तार ती कहवा कुपा करों। अने सदा सुख पहुचाड नार मित्र कहवाई छे, जे मोमा नथी पड़तों ते चतुर छे, बधाईज मोहित थाईज नार मोर्क कहवाई छे, एकांत मा रहिने आत्मानु चिंदन करूते विदांतनु वध्यान करूते वहरागी लोको माटे सुख छे, जगतनु चिंदन अने तेनो उन्डो अप्यास वगेरे चेटला कार्या छे, ते बधाईज वहरागी जनो माटे सुख दुख रूप छे, कल्यान इचिता विद्वान पूरुस माटे काम क्रोध ने प्रमाद वगेरे जुदा-जुदा सुत्रों छे, मात्र संतो सज तेनो साथी मित्र छे, त देवु जानी राजाना भवनमा जवा, द्वार पाले सुख देवजी ने प्रार्थना करी। अटला तेजस्वियता जाने बिजा सुर्य नारायन होई। त्यां पन द्वार पाले तेमने रुक्या, त्यारे कास्ट ना पुत्रानी जेम मुनी त्यां उभा रहिया। तेम महां तपस्वी मुनीये त्यां एक निर्जन, स्तान माग, डालियो, विनाना वुक्ष ना, तेमने द्रस्टी मां तड़का चायडा नो कोई महत्वा नहतू। थोड़ा समय पछी राज्ये ना मंत्री तियां आविया अने आज जोडिने शुक्देव जी ने राज्य सबामा आवेला विलास भाममा लाई गया। त्यां अत्यां द्वूत अने मनने मुही लेनार रुक्सों नी साथे ते बगीचों पन तेमने बतावा नी विवस्ता करी। त्यार बची शुक्देव जी नो विविधिव पूर्वक अतित्थिय सत्कार करी। राजा नी सेवा मां रहवा वाली गित अने संगीत मां प्रमीन घणी सुंद्रियो तियां आथी। तेमने काम सास्त्रों सारी ते अभ्यास करी। तेमने श्त्रियों ने शुक्देव जी नी सेवा करवा मांटे तेमने आग्या आपी ने राज्य मंत्रिये ते भवन थी चालिया गया। ते वक्ते मात्र सुक्देव मुनी तियां एकला जयता। ते श्त्रियों ने अत्यन श्रद्दा स्वागत करी ने प्रकारी भोजन सामगरी तियोवसी राज भवन निंद रफावाल अंतृजक्व नहीं वनay-प्वावड श्त्रियों मले निंद पूर्न मनोहर दंप लागी लोगत श्त्रियों नुमं system संध रता चेमने वाणी अत्यंत मधूरती चता पर तें मुनी ने जितेंद्ररे माने तें आणे पुरोक शेवा करती रहिए पवित्रत्त आत्मा एवा सुखदेव जी आज स्त्रियौने माता तुल्य मानता आता जे आत्म चिंतन में सुख माने ऐँ तथा जेने काम क्रोधु पर विजय प्राप्त करी लिदो छे तेने कोई पन स्तिती मां हर्ष के सोक थतो नथी तेथी स्त्रीयों नी चेश्टाओ जोवा चता पन सुकदेव जी सांध चित्ते विर्याजेला आथा स्त्रीयों ये तेमना स्यन माटे संदर सया तयार करी थी तेना परती कीमती बिछावी होतु अने सुभाई मान अनेक वस्तो थी स्यन ग्रवनी सजावत करोमा आवे थी सुकदेव जी पग दोया ने सावदन थे आथमा दर्भ लई सायम संध्या करवा बैसी गया संध्या पची ते वो ध्यानस्त थाई गया तेमनी एक पहुर रात्री तो संध्या ने ध्यानमा व्यतित थाई गया त्यार पची ते पहुर बे पहुर ते वो सुता ने रात्री ना चोथा पहुर मा उठे ने फरी ध्यानमा बैठा पजी तेमने स्नान कर यूँ प्रात कार्मा नित्य कर्मा संध्या वंदन वगेरे कार्य करिन्यते उन निश्चित थाई गया अधिया इसोडन स्वाइब निश्चित थाई निश्चित थाई गया